आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the given question is total resistance of the circuit. हमें बेसिकली इस सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करना है। तो अपने पास यहाँ पे एक इंटरनल रेजिस्टेंस है वन ओम का, यहाँ पे एक टू ओम का है, ठीक है। यहाँ सीरीज में फाइव ओम लगा हुआ है, ट्वेल्व ओम और सिक्स ओम का है पैरेलल में लगे हुए, उसके पैरेलल में क्या है फोर ओम है, ठीक है। तो अपने पास बेसिकली ये समझ में आ रहा है कि यहाँ पे ये तीनों पैरेलल में है और बाकी सब सीरीज में। तो बेसिकली इसका इक्विवेलेंट निकालने के लिए अपन को दो चीज़ पता होना चाहिए, क्या क्या, कि पैरेलल जब होता है तो अपन उसका इक्विवेलेंट कैसे निकाल रहे होते हैं और जब सीरीज में होता है तो उसका इक्विवेलेंट कैसे निकाल रहे होते हैं, है ना। तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पे दोनों देख लेंगे, राइट। अपन दोनों का फॉर्मूला सबसे पहले लिख लेते हैं, है ना, दोनों का फॉर्मूला जो यहाँ पे यूज हो रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहले अपन पैरेलल वाले की बात कर लेते हैं, राइट। हमें निकालना क्या है क्वेश्चन में, R equivalent is equal to what. तो वन अपॉन आर पैरेलल को अपन लिख रहे होते हैं one upon R one plus one upon R two. अपन ये एज्यूम करके चल रहे हैं कि अपने पास कैसे कितने रजिस्टर्स हैं, एन रजिस्टर है, ठीक है। तो मैंने जनरलाइज फॉर्म में लिख दिया ये, ये अपने पास फॉर्मूला हो गया पैरेलल का, ठीक है। इसी तरह सिमिलरली अपन फार्मूला लिख लेंगे सीरीज के लिए, राइट, क्योंकि ये दो फार्मूला यूज हो रहा होगा बेसिकली इसमें, ठीक है। तो सीरीज के लिए अब बात कर लेते हैं, राइट। सीरीज में तो बेसिकली सिंपल होता है कि सारे रजिस्टर को अपन जोड़ दे रहे होते हैं, ठीक है। फिर भी मैं इसको यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, है ना। ये हो जाएगा R one plus R two plus R three, up to कहाँ तक चलेंगे अपन लोग, आर एन तक चलेंगे। अपन ने माना है कि अपने पास कितने रजिस्टर्स हैं, एन रजिस्टर्स हैं, राइट। तो ये अपने पास सीरीज का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। ये अपने पास दोनों फॉर्मूले हो गए, इन्हीं दो फॉर्मूले को अपन यूज करके क्या कर रहे होंगे, इसको सॉल्व कर रहे होंगे। अब आप यहाँ देखिएगा कि ये अपने पास ट्वेल्व ओम है, ये सिक्स ओम है, ये फोर ओम है, ये अपने पास कैसे लगे हुए, पैरेलल में लगे हुए, ठीक है। तो इसका अब अपन इक्विवेलेंट यहाँ पे निकाल लेते हैं, ठीक है। तो एक सर्किट बना लेते हैं छोटी सी, जिसमें अपने पास ट्वेल्व ओम है, ठीक है, और क्या अपने पास, एक सेकंड है ना, इसको थोड़ा अच्छा से बना लेते हैं। ये अपने पास ट्वेल्व ओम वाला हो गया, ये अपने पास सिक्स ओम का हो गया, और ये अपने पास फोर ओम का हो गया ना, इसका इक्विवेलेंट निकालना है, राइट। लिख दिया मैंने twelve ohm, six ohm, four ohm, ठीक है। तो अब अपन कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पे, वन अपॉन आर पैरेलल वाला, ठीक है। तो इसको मैं बोल देता हूँ, इस, जो इसका इक्विवेलेंट आएगा ना, उसको मैं क्या बोल नाम दे देता हूँ अपने मन से, ऐसे कुछ आर वन नाम दे देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे क्या, one upon R one is equal to one upon twelve plus one upon six plus one upon four. उसके बाद एलसीएम ले लेंगे, राइट। एलसीएम अपने पास इसका कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा ट्वेल्व के बराबर आ जाएगा, ठीक है। ट्वेल्व अपने पास यहाँ पे एलसीएम आ गया, ये वन रह गया, ये यहाँ पे टू हो गया, और ये अपने पास यहाँ पे थ्री हो गया।
तो ये वन अपॉन आर वन की वैल्यू आ गई, इसको रेसिप्रोकेट कर देंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ से अपने पास? आर वन की वैल्यू आ जाएगी, राइट। तो आर वन अपने पास कितना आ गया? ट्वेल्व अपॉन में थ्री टू फाइव और वन सिक्स हो गया, ये सिक्स आ गया नीचे में, तो ये आ गया टू ओम। तो अपने पास आर वन की वैल्यू कितनी आ गई निकल करके? टू ओम आ गई, ठीक है। तो हमें एक रिजल्ट यहाँ से मिल गया। अब अपन चलते हैं वापस सर्किट पे, ठीक है। सर्किट में हमें क्या पता चला, ये जो इतने दूर का जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये अपने पास कितना निकल करके आ रहा है, ये टू ओम आ रहा है, ठीक है। मैं सिर्फ इतने दूर की बात कर रहा हूँ, this is equivalent to two ohm, ठीक है, ये टू ओम हो गया। अब देखिएगा यहाँ पे, ये अपने पास यहाँ पे टू ओम रखा हुआ है पहले से, ये वन ओम रखा हुआ है, ये अपने पास फाइव ओम है, ये सब के सब कैसे सीरीज में, ठीक है। तो अपन सर्किट बना लेते हैं अगेन फिर से, है ना। तो यहाँ पे एक सर्किट बना लेते हैं, एक रेजिस्टेंस यहाँ पे कुछ, यहाँ पे कुछ है, यहाँ पे कुछ है, और एक यहाँ पे अपने पास ये आर वन निकल करके आया, ठीक है। इसकी वैल्यू टू ओम है, ये इंटरनल वाला एक टू ओम का है, एक क्या है वन ओम का है, और अपने पास एक कितना है यहाँ पे फाइव ओम का है। एक बार रीचेक कर लेते हैं इसको, ठीक है, ठीक है, ये वन ओम टू ओम, ठीक है, वो ऊपर नीचे ही बना सकते हैं, उसे कोई इशू नहीं है। ये five ohm, one ohm, two ohm और इसका इक्विवेलेंट टू ओम। तो ये अपने पास रजिस्टर्स हो गए सारे के सारे। अब अपन देख लेते हैं इसको अपन कैसे कर रहे हैं, राइट। यहाँ पे अब अपन क्या करेंगे, आर सीरीज का फॉर्मूला लगा देंगे, है ना, क्योंकि सारे के सारे सीरीज में अब हमें इक्विवेलेंट चाहिए, तो अपन कैसे निकाल रहे होंगे, सीरीज में निकाल रहे होंगे, ठीक है। तो अपन यहाँ लिख देंगे आर सीरीज, राइट। मैंने ऊपर फॉर्मूला बताया, सबको बस ऐड कर देना है, ठीक है। Five ohm plus two ohm, अपन ऐसे चल रहे हैं यहाँ से, है ना, मैं यहाँ से ऐड कर रहा हूँ ऐसे करके, plus two ohm plus one ohm, okay. ये अपने पास कितना निकल जाएगा, five plus two seven, seven plus two nine, nine और वन टेन, ये अपने पास निकल करके आ गया टेन ओम। तो ये अपने पास क्या हो गया, फाइनल आंसर यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे अपन, इसको ऑप्शन में एक बार मैच करा लेते हैं, राइट। चलते हैं अब अपन ऑप्शंस में। पहला ऑप्शन हमें दे रखा है टेन ओम, तो मेरे हिसाब से ये अपने पास सही आंसर आ गया। Twenty ohm, this is wrong, five ohm wrong, fifteen ohm wrong. तो option number one is the correct answer, so will write here option number one. I hope आप लोगों को ये सॉल्यूशन समझ में आया। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।